हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफी थिक नजर आ रही हैं, काफी अच्छी लेंथ में है। यहाँ से आप फिंगर्स की थिकनेस को जज कर सकते हैं। फिंगर्स का थिक होना दर्शाता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टैमिना काफी बेहतर रहेगा। फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। काफी अच्छी पर्सनालिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। लेंथ की बात करें तो आप यहां पर देख पाएंगे इनकी तर्जनी उंगली काफी थिक है और काफी अच्छी लंबाई में भी नजर आ रही है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफी नॉलेजेबल होगा, काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी और थोड़ी आध्यात्मिक टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर नजर आ रही है। इस तरह की शनि फिंगर का होना दर्शाता है कि नेटिव काफी मेहनती नेचर का होगा। एक डिसिप्लिन पर्सनालिटी, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है और ऐसे व्यक्ति अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में भी कामयाब रहते हैं। सूर्य फिंगर की बात की जाए तो लंबाई में सूर्य फिंगर काफी अच्छी है, लेकिन फिंगर्स का झुकाव हल्का सा आपको इस तरह से अंदर की तरफ होता हुआ भी नजर आएगा, जिस वजह से थोड़ी वैराग्य की भावना नेटिव के भीतर आपको देखने को मिल सकती है। अदरवाइज इनकी सूर्य फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है। अगर देखा जाए तो तर्जनी के इक्वल पहुंचती हुई सूर्य फिंगर दर्शाती है कि नेटिव काफी क्रिएटिव नेचर का होगा, अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं और ऐसा व्यक्ति एक अच्छी पहचान बना पाने में, अच्छी रिकॉग्निशन बना पाने में सोसाइटी में कामयाब रहता है। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को थोड़ा सा रिस्क टेकर टाइप का स्वभाव भी देता है। मरकरी फिंगर की बात की जाए तो मरकरी फिंगर लंबाई में यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है, लेकिन थोड़ी सी लो सेट फिंगर है इनके हाथ में। आपको एक लाइन फिंगर्स के बिल्कुल नीचे ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा। यहां से अगर हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख पाएंगे इनकी सूर्य फिंगर और शनि फिंगर दोनों काफी हाई सेट हैं, जबकि इनकी बृहस्पति फिंगर थोड़ी सी लो सेट होती हुई और इसी तरह से मरकरी फिंगर भी आपको लो सेट होती हुई नजर आएगी। बृहस्पति फिंगर का लो सेट होना परिवार की तरफ से मिलने वाले सुखों को कम करता है और अगर मरकरी फिंगर लो सेट हो तो नेटिव की नेचर थोड़ी शाई टाइप की रह सकती है, थोड़ा शर्मीला टाइप का स्वभाव इनका आपको देखने को मिलेगा। अदरवाइज इनकी फिंगर की लेंथ में कोई कमी नहीं है या फिंगर लेंथ में अच्छी है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस एक्यूमेन काफी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें इनके माउंट्स की, तो आप यहां पर देख पाएंगे इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफी उभरा हुआ है। भले यह माउंट हल्का सा लो सेट है, लेकिन यह एरिया आपको काफी उभरा हुआ नजर आएगा, जिसको हम प्रोमिनेंट बृहस्पति माउंट कहेंगे। इस तरह का उभरा हुआ गुरु पर्वत जिन लोगों की हथेली में रहता है, ऐसे व्यक्ति काफी ज्ञानवान होते हैं। इस माउंट के ऊपर प्रोग्रेस लाइंस मौजूद हैं, जिन्हें हम हाथ में काफी लकी मानते हैं। यह रेखाएं जिनकी हम बात करें जो गुरु पर्वत तक पहुंच रही हैं, जैसे आप यहां से देखें कुछ रेखाएं इस तरह से इनके गुरु पर्वत की तरफ बढ़ती हुई आपको नजर आएंगी। यह रेखाएं इनकी जीवन रेखा से निकलकर बृहस्पति माउंट की तरफ बढ़ रही हैं। यह जो रेखा है नीचे वाली, इसको हम जीवन रेखा यानी कि लाइफ लाइन कहते हैं। लाइफ लाइन से ऐसी ब्रांचेस अगर गुरु पर्वत पर पहुंचे तो यह जीवन में बहुत अच्छी तरक्की को के संकेत देती हैं। ऐसा व्यक्ति अपने ज्ञान के बल पर, अपनी नॉलेज के बल पर समाज में अच्छी पहचान बना पाता है। समाज में लगभग मिडिल एज से 45 के आसपास की एज के बाद ऐसे व्यक्ति को काफी अच्छा मान सम्मान मिलने लगता है और काफी अच्छी रिकॉग्निशन ऐसा व्यक्ति बना पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम शनि की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे शनि का जो पर्वत है यहां पर दबता हुआ नजर आ रहा है और इस माउंट का दबना ज्यादा अच्छा संकेत नहीं होता। शनि माउंट का दबना दर्शाता है कि नेटिव को अपने जीवन में काफी मेहनत शुरुआती दौर में करनी पड़ेगी। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी काम करना पड़ सकता है, स्ट्रगल थोड़ी अधिक रहती है, लेकिन यहां पर इनके हाथ में भाग्य रेखा, जिसको हम शनि रेखा भी कहते हैं, वो मौजूद है। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा हम किस रेखा की यहां पर अभी बात कर रहे हैं। यह रेखा जो आपको लगभग इस एरिया से और यहाँ से एक फोर की शेप में आगे बढ़ती नजर आएगी और यहाँ तक यह रेखा पहुँचती हुई। इस तरह की रेखा जितनी स्पष्ट हो उतना अच्छा माना जाता है, लेकिन यहाँ पर आकर यह रेखा आपको कुछ ओवरलैपिंग से आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। कुछ साथ साथ असिस्टिंग लाइंस भी चल रही हैं जो यहाँ पर इनकी शनि रेखा को, भाग्य रेखा को हेल्प कर रही हैं। अगर हाथ में इस तरह की फॉर्मेशन होने की बजाय एक सीधी रेखा हो तो और भी अच्छा माना जाता है। अगर हथेली में सीधी और स्पष्ट कुछ इस तरह की एक रेखा यहाँ तक पहुँच जाए जो बिल्कुल नीचे से शुरू हो और शनि पर्वत तक पहुँच जाए, तो इस तरह की रेखा को सबसे उत्तम माना जाता है और यह माउंट उठा हुआ हो तो और भी अच्छा माना जाता है। जिस तरह से हमें यहाँ पर कुछ काफी सारी फॉर्मेशन रेखाओं की होती हुई नजर आ रही है, इस तरह की रेखाएँ जीवन में काफी सारे अप्स एंड डाउन्स को इंडिकेट करती हैं और इस तरह से इन रेखाओं का बीच में कटना भी यहाँ पर इंडिकेट करता है कि नेटिव को काफी सारे उतार चढ़ाव अपने जीवन की मिडिल एज में जाकर देखने को मिलेंगे। लेकिन अच्छी बात क्या है कि यहाँ पर एक स्पष्ट रेखा जो शनि पर्वत पर पहुँच रही है वो मौजूद है। इस तरह की रेखा जो शनि माउंट के ऊपर आपको पूरी तरह से हृदय रेखा के ऊपर नजर आए, इंडिकेट करती है कि नेटिव की ओल्ड एज काफी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति को अपनी ओल्ड एज में ज्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता और एक कंफर्टेबल लाइफ ऐसा व्यक्ति अपनी ओल्ड एज में एंजॉय कर पाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सूर्य पर्वत को। आप यहाँ पर देख पाएँगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है और सूर्य माउंट का दबना दर्शाता है कि नेटिव को यश मिलने में कमी रहेगी। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक स्पष्ट रेखा आपको नजर आएगी। यह रेखा जिसको हम सूर्य रेखा कहते हैं, कुछ इस तरह की सूर्य रेखा हाथ में मौजूद हो तो यह दर्शाती है कि नेटिव की लेटर एज में पहुंचकर काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में जरूर बनेगी। ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ में हृदय रेखा के ऊपर एक स्पष्ट सूर्य रेखा मौजूद होती है, अपनी ओल्ड एज में चलकर काफी अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में बना पाने में कामयाब रहता है। यहाँ पर आपको एक फिश नुमा आकृति इस एरिया में बनती हुई नजर आ रही होगी। इस तरह का चिन्ह सूर्य पर्वत पर बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर कोई ना कोई क्रिएटिविटी जरूर रहती है और उस क्रिएटिविटी की वजह से भी ऐसा व्यक्ति अपनी काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में बना लेता है। मरकरी माउंट की बात की जाए तो आप देखेंगे थोड़ा सा लो सेट माउंट जरूर है, लेकिन एक उभरा हुआ बुध पर्वत आपको इनकी हथेली में नजर आएगा और एक लंबी बुध की रेखा आपको यहाँ पर नजर आ रही होगी। ऐस इस तरह की लंबी मरकरी लाइन का हाथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफी स्ट्रांग रहेगा। ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे रहते हैं और अपने स्ट्रांग कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से ही ऐसा व्यक्ति जीवन में तरक्की पाता है। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ खड़ी रेखाओं का होना, जैसे आप यहाँ पर कुछ इस तरह की रेखाएँ देख पाएँगे, इन रेखाओं का होना भी बहुत पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाओं को हीलिंग लाइंस के नाम से जाना जाता है और जिनकी हथेली में इस तरह की खड़ी रेखाएँ मरकरी माउंट के ऊपर मौजूद होती हैं। ऐसा व्यक्ति दूसरों की हेल्प करने वाला होता है अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के ज़रिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर बखूबी देखी जा सकती है। अगर हम बात करें इनकी हार्ट लाइन की, तो आप देख पाएँगे कुछ इस तरह की हृदय रेखा इनके हाथ में नजर आ रही है, जो आगे चलकर इस तरह की ब्रांच के जरिए एक वी टाइप का सिंबल बना रही है। इस तरह के चिन्ह को विष्णु चिन्ह कहा जाता है और वी सिंबल का हाथ में होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। इस तरह का चिन्ह होना इंडिकेट करता है कि अगर ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की जीवन में जरूर पाता है, लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिशें जीवन में करने लगे तो बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की में बाधा बढ़ सकती है, तरक्की रुक सकती है। ओवरऑल हार्ट लाइन काफी अच्छी है। कर्व्ड हार्ट लाइन होने से थोड़ी इमोशनल नेचर भी रहेगी। यहाँ पर आपको एक आइलैंड का साइन बनता नजर आएगा। इस तरह का चिन्ह जो जिसको हम यमनुमा आकृति कहते हैं, ऐसा चिन्ह यहाँ पर बनता हुआ, और इसके साथ साथ कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस भी इनकी हृदय रेखा के नीचे की तरफ चलती हुई। मिडिल एज के बाद थोड़ी इनको अपनी हार्ट की हेल्थ का अधिक ध्यान रखने की जरूरत रहेगी। ऐसी ब्रांचेस का होना नेटिव को ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल जैसी, थायराइड जैसी दिक्कतें दे सकता है। ऐसी रेखाओं का होना हार्ट की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं माना जाता। अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप देख पाएँगे कि लंबी माइंड लाइन लेकिन थोड़ा सा झुकाव लिए हुए, और यह रेखा इनकी जीवन की रेखा है। इन दोनों रेखाओं के बीच में एक बड़ा गैप आपको बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का गैप इन रेखाओं के बीच में होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का रहेगा। थोड़ी जिद्दी नेचर रहती है ऐसे व्यक्ति की, जो काम करने की ऐसा नेटिव ठान लेता है उसको कर कर ही रहता है। और इस तरह की दोनों रेखाओं के बीच में गैप का होना नेटिव को रिस्पॉन्सिबल बनाता है। ऐसा व्यक्ति अपनी छोटी एज से ही रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेने में आगे रहता है। और यहाँ पर आपको एक फोर्क बनता हुआ भी नजर आएगा। इस रेखा का झुकना ओवर थिंकिंग को दर्शाता है और इस तरह का फोर्क का बनना एक पॉजिटिव चिन्ह है। अगर इस तरह का फोर्क आपको मस्तिष्क रेखा के अंत में नजर आए तो यह नेटिव को काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में दिलवा सकता है। ऐसा व्यक्ति काफी अच्छा आर्टिस्ट या काफी अच्छा राइटर भी हो सकता है। अगर ऐसा व्यक्ति अपनी इमेजिनेशंस को चैनलाइज कर ले तो यह फोर्क नेटिव को काफी स्ट्रांग क्रिएटिविटी देता है। अगर ऐसा व्यक्ति अपनी इमेजिनेशंस को, अपनी कल्पनाओं को सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करता तो नेटिव की झुकी हुई मस्तिष्क रेखा व्यक्ति को थोड़ा तनाव या थोड़ी एंग्जाइटी जैसी प्रॉब्लम भी दे सकती है। हाथ में यहाँ पर आपको एक ट्रायंगल बनता नजर आएगा। यह हृदय, यह भाग्य रेखा है, यह मस्तिष्क रेखा है और यह बारीक रेखा आपको मरकरी लाइन के रूप में नजर आएगी। तीनों रेखाओं की हेल्प से यहाँ पर जो ट्रायंगल बनता है, इस ट्रायंगल को मनी ट्रायंगल का नाम दिया जाता है और जिन लोगों की हथेली पर यह ट्रायंगल बने, ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छा धन कमा पाने में और संचय कर पाने में जरूर कामयाब रहता है। इनकी जीवन रेखा की बात की जाए तो आप देख पाएंगे कि लंबी और स्पष्ट जीवन रेखा इनकी हथेली में मौजूद है। यहां से शुरू होने वाली यह रेखा लाइफ लाइन यानी जीवन रेखा कहलाती है। इस तरह की लंबी लाइफ लाइन का होना काफी पॉजिटिव चिन्ह है। ऐसी जीवन रेखा होने से एज लंबी रहती है और नेटिव की हेल्थ भी काफी पॉजिटिव रहती है। ऐसे व्यक्ति लगभग 75 के अराउंड एज को एंजॉय कर पाने में कामयाब रहते हैं। जीवन रेखा के साथ साथ इस रेखा का होना, जिसे हम मंगल रेखा कहते हैं, बहुत ही अच्छा माना जाता है। मंगल रेखा हाथ में हो तो नेटिव एनर्जेटिक रहेगा। ऐसी रेखा होने से अच्छी प्रॉपर्टी के योग बनते हैं। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब जरूर होता है, लेकिन थोड़ी एग्रेसिव नेचर भी इस रेखा की वजह से नेटिव की देखी जा सकती है। अगर हम इस रेखा की बात करें जो आपको एक फिश जैसी आकृति बनाती हुई नजर आएगी, यह एरिया केतु पर्वत कहलाता है और यहां पर इस तरह का चिन्ह बनना बहुत ही भाग्यशाली माना जाता है। जिन लोगों के हाथ में केतु पर्वत पर ऐसा साइन बन रहा हो, ऐसे व्यक्ति को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं और ऐसा चिन्ह होने से शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस जैसी जगहों से धन की प्राप्ति होने के योग काफी स्ट्रांग बनते हैं। अगर हम बात करें इनके शुक्र पर्वत की, तो यह एरिया आपको उभरा हुआ नजर आएगा। इस तरह का उभरा हुआ, उठा हुआ शुक्र पर्वत होना दर्शाता है कि नेटिव को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं जरूर मिलेंगी, लेकिन इस माउंट के ऊपर आपको एक ब्लैक कलर का हल्का सा तिल बनता हुआ और कुछ आड़ी रेखाएं बनती हुई नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना और तिल का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। इस तरह के चिन्ह अगर शुक्र पर्वत पर हो तो नेटिव को परिवार की तरफ से दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। नेटिव की मैरिड लाइफ में भी यहाँ पर दिक्कतें आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे चंद्र पर्वत का जो एरिया है काफी उभरा हुआ और यहाँ पर आपको काफी सारी ऐसी रेखाएं जो नीचे से ऊपर का रुख लेती हुई नजर आ रही होंगी। इस तरह की रेखाएं मून माउंट के ऊपर मौजूद हो तो जीवन में काफी ट्रैवल रहते हैं, काफी यात्राएं रहती हैं और यहाँ पर कुछ आड़ी रेखाएं भी हैं और काफी सारी रेखाएं अगर चंद्र पर्वत के ऊपर आपको इस तरह से नजर आए तो इनकी वजह से थोड़ी एंग्जाइटी और बेचैनी की समस्या का सामना भी नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।